हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा फिर से नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ, जो कि काम को बनाए आसान। घंटों का काम होगा मिनटों में और समय और पैसे आपके दोनों बचने वाले हैं। बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, आप पूरा देखें बिना स्किप किए। पोस्ट बड़े बूढ़े सभी खाते हैं, यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बरसात के दिन में इसमें नमी पकड़ लेती है। नमी के कारण यह खराब होने लगता है। इसमें नमी पकड़ ली है, आप देख सकते हैं। अक्सर हम इसे खाते हैं, लेकिन बरसात में नमी पकड़ लेता है। आपको कुछ नहीं करना है, पैन को हल्का गर्म कर लेना है और उसके बाद इस तरह से इसमें डाल दीजिए। गैस की फ्लेम एकदम लो होनी चाहिए। जब पैन गर्म हो जाए तो गैस बंद कर देनी है और इसे ऊपर नीचे चला देंगे और थोड़ी देर छोड़ देंगे तो यह अपने आप ही सही हो जाएगा। सारी नमी इसकी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि बरसात चल रही है, बरसात में नमी पकड़ लेता है कोई भी सामान हो। देखिए गैस बंद है और पैन गर्म है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको पसंद आएगी। आपको ज़रा सा भी ये वीडियो या अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें और अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स कद्दू को लेके है। कद्दू बहुत लोग खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे आँख की रोशनी तेज होती है, पेट के जो भी कब्ज है, कोई भी बीमारी है पेट की, वह भी सही होती है। इसमें बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। यह खाने में भी अच्छा लगता है और टेस्टी लगता है। इसकी सब्जी बनती है, इसके कई फ़ायदे हैं। इसे आप ज़रूर खाएं। इससे हड्डी में जो दर्द होता है वह भी नहीं होता है। यह हड्डियों को मजबूत करता है, शुगर नहीं बढ़ने देता, मोटापा नहीं बढ़ने देता। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसमें अनेक विटामिन पाया जाता है, जैसे विटामिन ए, विटामिन सी, अनेक मिनरल इसमें पाए जाते हैं। बहुत ही आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद रहेगा। जो भी कमजोरी है वह दूर कर देता है। यह छोटी सी टिप्स है, मुझे यकीन है आपको पसंद आएगी। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स सफाई को लेके है। हम रोज़ झाड़ू पोछा करते हैं, लेकिन कुछ कोना ऐसा हो जाता है कि बच जाता है, वहाँ सफाई नहीं हो पाती। आप देख सकते हैं यह कोना एकदम गंदा है, आसानी से साफ होने वाला नहीं है। लेकिन आप कुछ टिप्स द्वारा इसे साफ करेंगे तो बहुत ही आसानी से साफ होने वाला है। देखिए मैंने हार्पिक लिया है, मैं दो हार्पिक रखती हूँ, एक क्लीनिंग के लिए, एक टॉयलेट के लिए। इस तरह से जहाँ गंदगी है, कोना गंदा है, वहाँ हार्पिक आप इस तरह से गिरा दें। उसके बाद कोई भी आप पुराना ब्रश ले लें। देखिए इस तरह से फैला देना है इसे चारों तरफ, जहाँ जहाँ गंदगी है। इस तरह से लगाने के बाद आप चाहें तो पाँच मिनट छोड़ दें और नहीं तो एक से दो मिनट बाद भी इसे साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि हार्पिक बहुत तेज़ होता है, बहुत अच्छी सफाई करता है। इस तरह से आप रोज़ रोज़ झाड़ू पोछा तो कर नहीं सकते कोने कोने में, लेकिन आप हफ्ते में एक बार इस तरह से हार्पिक लगा के साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से यह छूट जाता है। कोई भी दाग धब्बा हो टाइल्स का एकदम आसानी से साफ़ कर देता है।
मैंने दो से तीन मिनट ही इसे छोड़ा है और बहुत ही आसानी से यह फूल चुका है। देखिए, कोई भी आप पुराना कॉटन का कपड़ा ले लें, आपको कुछ नहीं करना है, बस इस तरह से आपको पोंछ देना है। जो भी गंदगी होगी वह बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगी। आपको घंटों रगड़ना नहीं है, आपको समय बर्बाद नहीं करना है। बहुत ही आसानी से कम समय और कम मेहनत में एकदम साफ़ हो जाता है। आप देख सकते हैं पहले कितना गंदा था, अब एकदम चमक उठा है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको पसंद आएगी। जब भी टाइल्स में दाग हो जाए या कोना कोना गंदा हो जाए तो आप इस तरह से हार्पिक डाल के कुछ देर छोड़ दें और फिर इसे कपड़े से पोंछ दें। आप देख सकते हैं कितना चमक गया है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको पसंद आने वाली है। आपके समय और पैसे दोनों बचने वाले हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है। चलिए अगली टिप्स देख लेते हैं। अगली टिप्स कैंची को लेके है। कैंची में धार ख़त्म हो जाती है तो हम परेशान होते हैं कि मार्केट जाना पड़ेगा और धार करवा के लाना पड़ेगा, लेकिन आप इस आलू से ही घर में कैंची में धार कर सकते हैं। बिना पैसा खर्च किए, बिना मेहनत के बहुत ही आसानी से इस आलू से आप कैंची में धार कर सकते हैं। देखिए मैंने आलू काट लिया है। आप चाहें तो इस तरह से चाकू में भी धार कर सकते हैं। देखिए कैंची में मैंने आलू रगड़ना शुरू कर दिया है। अगर कैंची में एकदम धार ना हो तो आप थोड़ा सा मट्टी तेल यानी किरासन तेल डाल के इसे रगड़िए, और नहीं तो सिर्फ आलू से ही आप इस तरह से रगड़ेंगे तो यह बहुत जल्दी इसमें धार हो जाता है। कुछ ही मिनट में आप देख सकते हैं कैंची में धार होने लगी है और गंदगी भी साफ़ हो गई है। इस तरह से पलट के भी दोनों तरफ कर लेना है। देखिए इस तरफ से मैंने पलट दिया है और इस तरफ भी धार मैंने कर लिया है। इस तरह का पेपर पेंट की दुकान में मिल जाता है, जो कलर पेंट की दुकान होती है वहाँ मिल जाता है दस से पंद्रह रुपए में। इससे रगड़ने से कैंची में बहुत तेज़ धार हो जाती है और जो भी जंक लगा रहता है कैंची पुरानी से पुरानी एकदम नई हो जाती है। आप देख सकते हैं हल्का सा ही मैंने रगड़ा, एकदम चमक गया है। मैंने पहले आलू से रगड़ा और फिर इससे रगड़ा। यह आपका क्या बोला जाता है मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं सेरस कागज़ से बोलती हूँ। पेंट के दुकान में मिल जाता है बहुत ही आसानी से। और इस तरह से आप रगड़ेंगे तो एकदम कैंची में धार बहुत तेज़ हो जाती है। बहुत ही कमाल की टिप्स है, छोटी सी टिप्स है, लेकिन आपके बहुत काम आने वाली है। आपको मार्केट नहीं जाना पड़ेगा धार कराने। आप देख सकते हैं आलू एकदम काला हो चुका है, कैंची में धार हो चुकी है। अब इसे कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको कोई भी कॉटन का कपड़ा लेना है, उससे पोंछ देना है। पानी से बिल्कुल मत धोइएगा क्योंकि ये लोहे की कैंची है, जंक लग जाएगा, फिर से यह खराब होने लगेगी। कपड़े से पोंछ देना है। देखिए कितनी तेज़ हो गई है कैंची, कितनी आसानी से एकदम कपड़ा काटने लगी है। फिर इसे आप ऑयल लगा के रख सकते हैं, कोई भी ऑयल लगा सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से घर में आलू से ही आपने कैंची में धार कर लिया। बहुत ही कमाल की टिप्स है।
इस टिप्स से आप कोई भी कैंची छोटी या बड़ी या चाकू कुछ भी आप आसानी से धार कर सकते हैं। देखिए मैंने छोटी सी कैंची ली है, इसमें मैं धार कर रही हूँ, बहुत तेज़ चलने लगेगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको खुद ही विश्वास हो जाएगा। अब मैं आपको कपड़ा भी काट के दिखाती हूँ। इससे भी कोई भी आप पुराना कपड़ा ले लें और फिर इसे आप चेक कर सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से यह कटने लगा है। इस तरह से आप किसी भी कैंची में धार कर सकते हैं, चाकू में धार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने दोनों कैंची और चाकू में आसानी से धार कर लिया है। यह टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं आपके लिए फिर से नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स लाती रहूँगी। मुझे यकीन है आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। बाय।